नमस्कार, INBCN NEWS के खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। हम सभी को पता है मराठा आरक्षण का मुद्दा इन दिनों पूरे महाराष्ट्र राज्य में जो है गरमाया हुआ है और इसी संदर्भ में आज हम बातचीत करने वाले हैं राजे मुधोजी महाराज भोसले इनसे। उनका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। आ, सर, मेरा सबसे पहला सवाल जो है आपसे ये है कि जिस तरह से मराठा आरक्षण की स्थिति हमें फिलहाल जो है राज्य में दिखाई दे रही है और जो आ, वातावरण निर्माण हुआ है उसकी वजह से, आ, क्या बताओगे फिलहाल मराठा समुदाय की स्थिति किस तरह की है और मराठा समुदाय को स्वतंत्रता के इतने सालों बाद अभी आरक्षण की जरूरत क्यों पड़ी है, क्या बताओगे इस सब?
आपने एक अच्छा मुद्दे के ऊपर आप आज अपने यहाँ हमें आमंत्रित किया है। मैं सर्वप्रथम आपके चैनल को धन्यवाद देता हूँ। प्रथम मुद्दा तो ये है कि जो आरक्षण का अभी जो ज्वलंत मुद्दा जो चल रहा है, उसमें थोड़ा सा कहीं ना कहीं थोड़ा सा लोगों में जो संभ्रम हुआ है, वो संभ्रम ये है कि आरक्षण के लिए जो मुद्दा उठाया, जो जरांगे ने उठाया, उस आरक्षण के मुद्दे को इस प्रकार से उठाया गया कि कुणबी मराठा, मराठा कुणबी ये दाखला जिनका है उनको कुणबी में समाविष्ट करना चाहिए, ओबीसी में ओबीसी में समाविष्ट करके उनको आरक्षण देना चाहिए। हमारा कहना ये है कि ये एक मुद्दा ठीक है, उनका वो अधिकार है, उनको मिलना चाहिए, वो बात ठीक है, पर जहाँ कुणबी मराठा, मराठा कुणबी नहीं लिखा है, सिर्फ मराठा जहाँ है उसके लिए क्या सरकार ने क्या ध्येय धोरण बनाए? क्योंकि आपने देखा है कि इसके पहले अट्ठावन मोर्चे एक सकल मराठा समाज के नाम से पूरे महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र के बाहर भी लोगों ने उसका बहुत अच्छा प्रतिशत दिया।
बिल्कुल।
और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड के हिसाब से एक मराठा समाज जो सब बोलते लड़वैया क्षत्रिय है, और उसके बाद इतना शांति मोर्चा जो हुआ और वो अट्ठावन मोर्चे के साथ निवेदन दिए गए सरकार को, और सरकार ने उस वक्त एक आरक्षण घोषित किया जो हाई कोर्ट में चला, वो सुप्रीम कोर्ट ने उसको रद्द कर दिया। उसके बाद वो मामला प्रलंबित रहा, सरकार की ओर से भी रहा, थोड़ा कहीं समाज की ओर से भी ज़्यादा जोर नहीं पकड़ा और वो मामला प्रलंबित रहा। अभी ये नया मुद्दा जो आया है, इस मुद्दे के ऊपर जो उन्होंने कहा कि हम वो जो नोंद है उस नोंद के हम मालूमात करके वो नोंद को ढूंढ रहे हैं। मुझे ये बताइए कि जब ये सब चालू था तब nagpur में सिर्फ छप्पन लोगों को उसकी नोंद मिली है, तो बाकी का जो मराठा समाज है उसके बारे में क्या, ये धोरण हम सरकार से पूछना चाह रहे हैं, क्योंकि जो भी आरक्षण है वो सरकार का काम है देना। तो प्रश्न सरकार से, मुख्यमंत्री साहब से कि अभी तक उन्होंने उसके बारे में क्या निर्णय लिया है, क्या वो देने वाले नहीं देने वाले, हो सकता नहीं हो सकता, इसके उन्होंने समाज को वो अवगत करा दे ताकि ये बार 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 यही चीज़ होना और कहीं लोगों में संभ्रम पैदा करना, तो ये चीज़ें समाज के हित की नहीं है, इसलिए हमने इस मुद्दे को यहाँ उठाया था।
बिल्कुल, जिस तरह से कथित तौर पर कहा जाता है कि संविधान निर्माण के दौरान मराठा समुदाय को आरक्षण दिया जा रहा था, लेकिन उस वक्त समाज ने उसे नकारा था, तो कितनी सच्चाई है और इस पे आप क्या कहना चाहोगे?
देखिए, ये ऐसा रहती है बात कि ये वक्त की बात होती है। उस वक्त जो स्थिति थी समाज की, समाज को नहीं लगा कि उस वक्त हमने ये चीज़ लेना चाहिए। जो मुख्य प्रवाह धारा होती है उस धारा में उस वक्त जो समाज की स्थिति थी वो नहीं चाह रही थी कि हमने इसमें जाना चाहिए। पर बाद में आज साठ साल का जमाना बोलिए, पचास साल की एक दो पीढ़ी का जहाँ बदलाव आता है, बड़ी बहुत सी परिस्थितियाँ जब बदल जाती है तो फिर ये मुद्दा नई पीढ़ी के लिए आता है। अगर पहले के ये कायदे कानून आप देखोगे तो उसमें मराठा बहुत समृद्ध था, उसमें कोई दो मत नहीं है। ज़मीनें बहुत थी लोगों के पास, सब था, पर बाद में गवर्नमेंट के एक कायदे आते गए, सीलिंग एक्ट आ गया, कहीं आ, आपका बहुत से ऐसी कायदे कानून आए कि कहीं ना कहीं ज़मीनें और ये सब लोगों से सीलिंग एक्ट में ले ली गई, कहीं कुल एक्ट लग गया, जो मालक है जो कर रहा वो मालक बन गया। ऐसी बहुत सी परिस्थिति, गंभीर परिस्थिति बनती गई समाज के साथ। और आज की जो परिस्थिति है, पचास साठ साल बाद आप जानते हैं कि आज क्या है, ये स्थिति हम भी दस पंद्रह साल बाद नहीं बता सकते, तो साठ साल का जमाना हो गया।
बिल्कुल।
और इस कारण आज जरूरत है, आज हमारी मांग है, सरकार ने उसे पूरी करना चाहिए।
बिल्कुल, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि जरांगे पाटिल मराठा आरक्षण के लिए ही जो है सभा या जो जिस तरह से आंदोलन कर रहे हैं, तो आपकी सकल मराठा समाज की ओर से क्या भूमिका है? और उसके बाद जो है कुनबी प्रमाण पत्र भी जो है मराठाओं को दिए गए हैं जिनके पास वो रिकॉर्ड मिले हैं, तो सकल मराठा समाज की उससे लेकर क्या भूमिका रहेगी?
देखिए, ये इसमें दो मुद्दे ऐसे हैं कि सकल मराठा समाज ने जो भी आंदोलन किया वो मराठा समाज के आरक्षण के लिए किया, क्योंकि कुनबी समाज को वैसा ही आरक्षण है वैसे ही ओबीसी में है। और उन लोगों ने उस मोर्चे में हमें सबने साथ दिया कि हमारा मुद्दा ये था कि हमारे लिए पढ़ाई और नौकरी, इसमें हमको आरक्षण चाहिए और हमको किसी के हक में का नहीं चाहिए, हमें एक अलग आरक्षण देना चाहिए। और वही मांग आज भी हमारी है। मराठा समाज का अभी जो आप बोल रहे हैं वो जो नोंद मिल रही है वो मराठा कुनबी कुनबी मराठा मिल रही है। उनके नोंद में अगर उनको जाना है वो उस प्रवाह में जा सकते, पर जो मराठा सिर्फ लिखा है, मुझे आज बताइए कि आप अगर बाकी समाज की आप बात बोलोगे तो मराठा जो लिखा है वो मराठा कुनबी सर्टिफिकेट नहीं लेगा।
बिल्कुल। जी
क्योंकि ये एक हमारी भी एक जात है। बहुत से लोगों ने थोड़ा सा गुमराह करने की भी कोशिश की कि मराठा समाज एक समाज है, जात नहीं है। जहाँ बच्चा पैदा होता है उसका जात कास्ट लिखी जाती है, कास्ट के सामने अगर मराठा है तो कास्ट होगी उसकी।
ये थोड़ा सा ये भी घुमाने का एक प्रयास चल रहा है। तो अगर कास्ट के सामने मराठा लिखा है तो कास्ट हो गई, समाज नहीं होता है।
बिल्कुल।
समाज हम कब बोलते हैं कि हम ये इतने लोग बैठे, ये हम समाज के लोग बैठे, ये बोला जाएगा, पर पर्सनल आएगा तो मैं मराठा हूँ।
बिल्कुल।
तो ये चीज़ें जो है ये है। और आज की स्थिति ऐसी कि ये प्रमाण पत्र के ऊपर शासन ये कर रहा है, तो उसमें वो प्रमाण पत्र में जहाँ मराठा है उसके लिए शासन का क्या धोरण है, तो ये हमारा कहना है।
बिल्कुल।
क्योंकि जब nagpur जैसे ठिकाने से सिर्फ छप्पन ये छपड़ते तो बाकी मराठा यहाँ तीन साढ़े तीन लाख मराठा है उसका क्या, और इसके साथ बाकी के मराठे जो है उसका क्या।
बिल्कुल।
तो मराठवाड़ा साइड में आपको ये प्रमाण पत्र मिल जाएंगे, क्योंकि उस वक्त कैसा था कि नवाब के वक्त वैसी एंट्री भी हुआ है, पर उसके बाद पंजाबराव देशमुख जी ने एक आह्वान किया था कि जिनको ओबीसी में आना है वो आए, तो उस वक्त जिनको जाना था उन्होंने मराठा कुणबी कुणबी मराठा लगा लिए, तो ठीक है, पर जो नहीं गए उनका अभी क्या है,
बिल्कुल। जिस तरह से सरसकट कुणबी प्रमाण पत्र देने की मांग हो रही है, तो क्या सच में मराठा समाज या मराठा समुदाय के लोग इसे मानने को तैयार हैं?
आ, किस चीज को
जो सरसकट कुणबी प्रमाण पत्र, क्या वो अपने मतलब ओबीसी में जाने को तैयार है मराठा समुदाय?
नहीं, हम ओबीसी में जाने को तैयार, पर हम मराठा ही नाम से हम ओबीसी में हम जाएंगे, हम कुणबी बन के ओबीसी में नहीं जाएंगे। हमारी सीधी सीधी साफ और सूत्र हमारा कहना है। और अगर उनके इसमें हम नहीं जा सकते, हम चाहते भी नहीं, मराठों ने कभी मांगा नहीं कि हमको किसी के हक से छीन के हमको उसमें डालो, तो हमको सिर्फ शिक्षण और नौकरी के लिए आरक्षण हमको हमारे, हमारे बच्चों को चाहिए ताकि हमारी भी पीढ़ी आगे बढ़े पढ़े और अपने बूते पे वो कुछ आगे कर सके।
सकल मराठा समाज की भूमिका स्वतंत्र आरक्षण की है मराठा समुदाय को।
हाँ, क्योंकि हमें ये मालूम है कि इतने परसेंट हो गए, उतने परसेंट हो गए और अब ये नहीं हो सकता, तो हम उसके चक्कर में पड़ेंगे ही नहीं। हम किसी का परसेंट कम करके हम, हम उसमें एंट्री ले, ये हमें नहीं जमता। मराठा ये पहले से अन्याय अत्याचार के खिलाफ लड़ते आए हैं, लोगों को मदद करने के लिए, फिर हम लोगों के हक छीनने के लिए हमारा इतिहास खराब नहीं कर सकते हम। तो हमारा अगर उतना ही कहना है, सरकार अगर उसमें बना के कायदा बना के अगर हमको उसमें ओबीसी में आरक्षण देती तो मराठा करके ही देना चाहिए, नहीं तो हमारे लिए अलग से ये करना चाहिए।
बिल्कुल। मराठा आरक्षण को लेकर जो स्थिति अभी महाराष्ट्र में निर्माण हुई है, दंगे फसाद हमें दिखाई दिए कुछ दिनों पहले, तो क्या ये सियासी दृष्टिकोण से आप देख रहे हो या आने वाले इलेक्शन का मुद्दा इसे बनाया जा रहा है?
ये दोनों बात में इसमें आप कह सकते हैं, एक तो सियासती मुद्दा भी इसमें है और आने वाले इलेक्शन के भी बहुत सी भाग है, क्योंकि इतने बड़े अगर ये इतने शांति के मोर्चे निकले उस वक्त कोई सियासत और ये समय इस पे नहीं निकले थे। उसके बाद अभी थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा हिंसक जो हुआ, ये कहीं ना कहीं मराठा आंदोलन को कहीं ना कहीं डैमेज करने का भी एक ये हुआ है और इस प्रकार से नहीं होना चाहिए और जिसका अधिकार जो है वो मिलना चाहिए, क्योंकि ये अभी लोकशाही है।
और लोकशाही में अगर ये सब चीज़ें हम ये करेंगे तो कहीं ना कहीं अन्याय आएगा। दूसरा है कि जहाँ ओबीसी आरक्षण है, वो आरक्षण में एक क्रिमिनल जो प्रोसीजर है आठ लाख की, आठ लाख और उसके नीचे के लोगों को मिलना चाहिए। आज आप क्या सभी जन को मैं ये निवेदन करता हूँ कि आज की जो ओबीसी की फैसिलिटी है वो सही में उन लोगों को मिल रही है क्या ओबीसी के बड़े लोगों को मिल रही है? आमदार फैसिलिटी ओबीसी में लड़ रहा है, ओबीसी में आमदार कैसा लड़ सकता है? आठ लाख के ऊपर का इनकम है। नगर सेवक ओबीसी से लड़ता है, नगर सेवक नहीं बनता आठ लाख में। तो ये लोग लड़ रहे हैं तो ओबीसी में क्यों लड़ रहे हैं भाई? आठ लाख वाले छाटो उनको, उनकी ये, ये कम हो जाएंगी, बाकी समाज को भी आठ लाख के हिसाब से उसमें एंट्री करो। हमको नहीं होना, हम समाज के, इसलिए हमको समाज के आने वाले लोगों के लिए हमको आवाज़ करना है, हमको नहीं होना। हमारे यहाँ बैठे इनमें से एक को भी नहीं होना। पर समाज में आज वो स्थिति है और उनके लिए हमको अगर लड़ना है तो हमको लड़ना पड़ेगा, क्योंकि हम उस समाज में पैदा हुए हैं। तो मेरा कहना है कि गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाने को चाहिए कि आठ लाख का वो रेशो जो भी है ओबीसी में उन्होंने छाट लेना चाहिए, बाकी सब ऊपर के लेवल को ओपन में डाल दीजिए। आठ लाख वाले के साथ बाकी पूरे समाज में मिला, सिर्फ मराठा ही नहीं, जो भी और समाज वंचित है उनको पढ़ाई और उसमें डाल दीजिए और कोटा पढ़ाई और उसका ही रेशो रखिए। राजकीय आरक्षण का होना, आप अच्छा काम करो पब्लिक चुन के देगी।
बिल्कुल। पिछ-, राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग द्वारा अब मराठा आरक्षण की जो है रिकॉर्ड की जांच हो रही है। जिनके पास कुणबी प्रमाण पत्र है उन्हें कुणबी प्रमाण पत्र दिए जा रहे हैं, लेकिन जिनके पास नहीं है, जो मराठा है, ऐसे लोगों के लिए सकल मराठा समाज की ओर से आपकी क्या भूमिका होगी?
हमने कल और हमारी भूमिका स्पष्ट हमने रखी है कि हमारे लिए सरकार ने क्या पॉलिसी डिसाइड की है, सरकार हमारे लिए क्या करना चाहती है। हम मुख्यमंत्री जी से यह सवाल किए है, अभी ये जो अधिवेशन आ रहा है उसमें भी हम उनसे यही इसके विषय में उनसे बात करेंगे और हम एक उनसे हम ये क्लियर चाहते हैं कि आप दे सकते तो हाँ कहिए, नहीं दे सकते तो साफ नहीं कहिए। ये लड़ाने के काम अब बंद होना चाहिए कहीं ना कहीं, और इसको राजकीय मुद्दा बनाने का भी काम कहीं ना कहीं बंद होना चाहिए। कुछ न कुछ सरकार ने इसका निर्णय लेना चाहिए। एक तरफ उनके मंत्री बोल देते कि हम सरसकट मराठा आरक्षण नहीं दे सकते, प्रमोद कल महाजन का भी, गिरीश महाजन का भी स्टेटमेंट था, उसके पहले भुजबल साहब एक अलग स्टेटमेंट दे रहे हैं, बहुत भयंकर स्टेटमेंट है।
बिल्कुल
तो कहीं ना हमको ऐसा लग रहा कि कहीं सरकार इसमें कोई पॉलिटिकल ये तो खेल नहीं रही है, क्योंकि सरकार के इसमें दो बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति है दोनों, और भुजबल जी दंगे घड़ाने के तक के उद्देश्य की बात कर रहे हैं, कहीं महाजन ये कर रहे हैं। अगर भुजबल साहब को स्टेटमेंट देना है तो पद छोड़ दे, पर्सनल स्टेटमेंट दे, नहीं सरकार में रहने के बाद जहाँ बैठे उसकी एक गरिमा रख के स्टेटमेंट दे।
बिल्कुल
तो ये चीज़ें थोड़ी कहीं ना कहीं लोगों को भ्रमिष्ट करने का काम चल रहा है। हमें लग रहा है कि कहीं ये सरकार भी तो उसमें दूसरों को कंधे पे बंदूक रख के लड़ाने का काम हो सकता है। तो ये सब चीज़ें या जो सत्ता में है उसके विरोधी भी ये काम कर सकते हैं। तो ये एक पॉलिटिकल विषय है। हमारे सिर्फ हमारा ये कि हमको समाज के हक के लिए हमको लड़ना है, हमारे बच्चों का भविष्य हमको सिक्योर करना है और उस भविष्य के लिए हम सब मराठा बांधव एक आह्वान किए हैं कि सरकार ने अब इसका फैसला सरकार ने जल्दी से जल्दी करना चाहिए, नहीं तो आंदोलन के लिए आगे आना चाहिए।
बिल्कुल, अगर निवेदन के बाद किसी तरह का हल नहीं निकलता है तो आपकी अगली भूमिका क्या होगी? क्या फिर से आंदोलन छिड़ेगा आरक्षण को लेकर?
हाँ, कुछ न कुछ तो नीति तैयार करके आंदोलन तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि क्या है अभी तक आपने इतने आंदोलन सिर्फ मराठा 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 करके आंदोलन, बाद में वो मराठी व्यक्ति अलग हो रहा है। कहीं ना कहीं ये मराठे को ख़त्म करने की भी साजिश है क्या, ये भी हमको कभी विचार आता है कि हम सबको कुनबी बना दो, मराठा गायब। तो छत्रपति शिवाजी महाराज का आज हर पॉलिटिकल आदमी या हर आ, ये नाम लेते हैं। शिवसेना की शुरुआत ये बीजेपी भी ले रही, हर पार्टी अभी छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम लेके अपना झंडा आगे करके चल रहा है, इनको महाराष्ट्र में आना है। तो बात यह है कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने खुद कहा है कि हम मराठे, और अठारह प्रगर जाति को लेके उन्होंने जब स्वराज्य की स्थापना की तो उन्होंने कभी ये भेदभाव ही नहीं किया। तो ये चीज़ अभी क्यों आ रही है? और ये तो लोकशाही है, जब राजशाही में अगर ये चीज़ें नहीं हुई तो लोकशाही में ये होना नहीं चाहिए।
बिल्कुल।
बड़ी दुख की बात है कि अभी तक ये होना चाहिए ना, समान ये कर दो, सबको सर्व सम्मान कर दीजिए, आठ आठ लाख के नीचे वाले सब समाज को उतनी फैसिलिटी देते हो, बाकी को ओपन में डाल दो आप। हमारी मांग है और इसको आपके माध्यम से आप जरूर उसे आगे पहुंचाएंगे, ऐसी हमारी उम्मीद है।
बिल्कुल। आ, जिस तरह से अभी हम देख रहे हैं कि आरक्षण के मुद्दे को लेकर राज्य में स्थिति निर्माण हो रही है, कई युवक जो है दंगे फसाद में भी पाए जा रहे हैं, तो आप एक सा-, मतलब समाज को क्या एक, अ, संदेश देना चाहोगे आज?
हमारा संदेश है कि मराठों ने अभी तक जितने भी मोर्चे किए, जितने भी आंदोलन किए, ये हिंसक आंदोलन नहीं किए। बहुत शांति से हमने हमारी बात रखने का प्रयास किया है। कहीं ना कहीं हमारे बच्चे कहीं बगराए जा रहे हैं, कहीं उनको थोड़ा सा मिस गाइड होते जा रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये अगर तीव्र आंदोलन करेंगे तो इसका लाभ मिलेगा, पर ये गलत चीज़ है। उनके भविष्य के लिए ये खतरा है, क्योंकि अगर इस प्रकार से वो करेंगे और उनके ऊपर अगर केसेस लग गई तो उनके भविष्य के लिए खतरा है। वो बच्चों ने भी ये समझना चाहिए कि जो आने वाली हम लोग कर रहे हैं उनके लिए, तो हमारे को हमारे हिसाब से उन्होंने करना है, हम उनका भविष्य सिक्योर करें। आज हमारी उम्र ऐसी है कि हमारे को किसी को कोई उसका बेनिफिट तो है नहीं, आने वाली पीढ़ी के लिए हम कर रहे हैं। वो पीढ़ी ने कम से कम इस हिंसक इसमें नहीं गिरना चाहिए, किसी के बहकावे में न आते हुए जो चल रहा है उस समाज का एक नाम गौरव रखते हुए उसी प्रकार से उन्होंने आंदोलन में सहभाग लेना चाहिए।
बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आज हमने खास मुलाकात में जो है मराठा आरक्षण के मुद्दे पर जो है चर्चा की है और बहुत अच्छी जानकारी जो है हमें राजे मुधोजी महाराज भोसले इन्होंने दी है। साथ ही साथ समाज को ये संदेश भी दिया है कि शांतिपूर्ण मार्ग से ही आंदोलन किए जाने चाहिए, ना कि हिंसक होकर। तो आज की खास मुलाकात में वक्त हो चला है यही रुकने का। आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।